हो गया। हेलो जैन दोस्तों, मैं रणवीर सिंह स्वागत करता हूं फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार RamBa Classes में। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं और जैसा कि हम लोग महाद्वीपों के क्वेश्चंस को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो एशिया महाद्वीप को हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मैप में देख लेते हैं कि एशिया महाद्वीप कहाँ है। वैसे विश्व का सबसे जो बड़ा महाद्वीप हो जाएगा एशिया महाद्वीप ही होगा, है ना। सबसे ज़्यादा जनसंख्या भी यही है और बहुत सारे मामलों में एशिया जो है सर्वोच्च स्थान पर है। तो ये कुछ बाउंड्री लाइन है, जैसे यूराल पर्वत हो गया, है ना, यूराल नदी हो जाती है, कैस्पियन सागर हो जाता है। और ये देखिए मैप में मैं टर्की देख लीजिए, तुर्की जो है एशिया का सबसे पश्चिमी देश है, ठीक है। फिर ये भूमध्य सागर हो जाएगा, फिर यहाँ से लाल सागर, सुएज नहर यहाँ से जोड़ती है ना, समझ रहे हैं। तो ये इसका प्राकृतिक बाउंड्री है, ठीक। थोड़ा और देखना चाहें तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से। और ये पूरी सी रसिया है। और ध्यान देंगे अभी क्वेश्चन, अच्छा इसको देख करके मैं एक क्वेश्चन अभी पूछता हूँ, फिर आगे हम लोग बात करेंगे। बताओ एशिया का सबसे बड़ा दे, देश कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा देश रशिया, रूस है ना, सभी लोग सही है? गलत। दुनिया का सबसे बड़ा देश रूस है, लेकिन एशिया का सबसे बड़ा देश रूस नहीं है।
क्षेत्रफल का कह रहे हैं।
क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से ही बता रहा हूं मैं।
चाइना।
दुनिया
जी हमारे हिसाब से तो यही है।
अरे चीन इतना सा है, है ना,
नहीं है, रसिया ही होगा।
और रसिया इतना सा है,
तो अब इससे बड़ा क्या है?
हाँ, तो फिर ये क्यों नहीं है? तो देखो भैया करेक्ट आंसर है चाइना, ठीक है। एशिया का सबसे बड़ा देश चीन है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से, रूस नहीं है।
एशिया।
क्यों? क्योंकि रूस में आप ध्यान देंगे, रूस में यहीं से, हाँ यहीं से यूराल पर्वत है, यूराल नदी है, फिर ये सागर शुरू हो जाता है ना, कैस्पियन सागर करके ऐसे जाके, ठीक है, भूमध्य सागर से जुड़ते हुए ये पूरा हमारा बन गया एशिया। और इसका जो राजधानी मास्को, वो पड़ती है यूरोप में, तो खुद रूस अपने आप को यूरोप का मानता है, समझ रहे ना, जिसकी वजह से एशिया का सबसे बड़ा देश रूस नहीं होगा। वैसे ये तो जानते ही हैं कि दुनिया का सबसे बड़े देश में रूस है, फिर कनाडा है, है ना, फिर तीसरे और चौथे नंबर पे चाइना और अमेरिका का नाम आता है। देखिए सिर्फ लैंड वाइज हम देखेंगे, ज़मीन ज़मीन के हिसाब से, तो चाइना तीसरे नंबर पे आता है, लेकिन सामान्य पूछ लेगा तो उस हिसाब से चौथे नंबर पे, क्योंकि समंदर का भी तो 112 मील मापते हैं। तो अमेरिका का, उत्तरी अमेरिका जो है महाद्वीप में अमेरिका का समुद्री एरिया थोड़ा बढ़ जाता है, इसलिए तीसरे नंबर पे वो आता है। तो एशिया में सबसे बड़ा देश यही है।
संयुक्त राज्य अमेरिका तो
हाँ तीसरे पे आता है ओवरऑल, हाँ तीसरे पे। सिर्फ जमीन के हिसाब से कहेंगे तब ये आना शुरू हो जाएगा। मेरी बात समझ पा रहे ना, क्योंकि समुद्री एरिया भी तो मापते हैं हम। जैसे सम-, सबसे लंबी तटरेखा क्या इसके पास है?
रसिया।
रसिया के पास नहीं है।
नहीं है।
किसके पास है? कनाडा के पास। सबसे लंबी बाउंड्री लाइन कनाडा, क्योंकि वो इतना टूटा फूटा सब उसका, तो अब सर्च करके दिखाएं या रहने दे, चलो रहने देते हैं।
कनाडा।
वो देखो वहाँ पे उस मैप में देखो कितना छूटा फूटा सा है ना, खटा फटा सा। तो बाउंड्री लाइन, अरे उत्तरी अमेरिका दिख रहा ना, उसके ऊपर वाला पूरा वो जो छिट, अरे ग्रीनलैंड के बगल में पूरा वही है। तो छोटे छोटे द्वीप है ना सब, सब कनाडा है, तो इसलिए सबसे बाउंड्री लाइन ज़्यादा उसकी हो जाती है। फिलहाल इसमें हम लोग इसके तहत हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। ये थोड़ा सा मैंने कहा मैप वैप दिखा दिया जाए आप लोगों को, है ना। तो इसके फिर कई सारे पार्ट में इनको हम लोग कवर करने वाले हैं। और तो शुरू करते हैं एशिया के जो है महत्वपूर्ण हंड्रेड से अधिक ही रहेगा, वो हंड्रेड है ठीक है, लेकिन कई सारे पार्ट में आएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। हम लोग एशिया के सभी देशों को देखेंगे, है ना, महाद्वीप के पर्वत पहाड़, एशिया महाद्वीप की नदियाँ देख लेंगे, जलसंधियाँ देखेंगे, मरुस्थल देखेंगे, <clears throat> खाड़ियाँ देखेंगे, झील देखेंगे, उद्योग, जनजातियाँ, ये सभी जो आमतौर पे किसी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण रहती हैं और सभी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को हम लोग कवर करेंगे। तो उसके तहत शुरू करते हैं। डे वन मतलब पार्ट वन हो जाएगा, पहला वीडियो है ना। उसके बाद जो है अब शुरू करते हैं छोटे छोटे से स्लाइड के रूप में। सबसे पहली बात तो हम जानते हैं एशिया महाद्वीप का अन्य नाम क्या है, जम्मू द्वीप के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन यहीं से बन जाएगा मात्र इतने से ही, ठीक। जम्मू द्वीप के नाम से जानते हैं इसको। और क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया ही है, है ना, इसमें कोई संदेह तो है नहीं। जनसंख्या के दृष्टिकोण से भी सबसे ज़्यादा यही हो जाएगा, क्योंकि चाइना इंडिया दोनों पड़ोसी यही है, बांग्लादेश, मतलब जितने भी सघन वाले हैं सब यही है। जनसंख्या के अनुसार भी सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप ही है। इसमें देशों की संख्या टोटल अड़तालीस देश हैं, है ना, अड़तालीस देश अवेलेबल हैं।
अड़तालीस।
तो यहाँ से सामान्य क्वेश्चन पूछता रहता है। और आगे हम बात करेंगे एशिया महाद्वीप की सबसे पूर्वी देश में हम बात करें, मैप में मैं दिखाने की कोशिश कर रहा था तो क्या था, सबसे पूर्व में इंडोनेशिया, अभी मैं आपको फिर से दिखा दूंगा, पश्चिम में टर्की, उत्तर में रसिया एंड दक्षिण में इंडोनेशिया, ठीक है।
दक्षिण में इंडोनेशिया।
आपको मैं मैप में दिखा दूं तो मैप, मैप में देख लेंगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा समझने के लिए। चलो ध्यान से देखो, इसमें जो है यहाँ से पेंसिल ले लिया जाए, हमें देखना है कि सबसे बाउंड्री इनकी कहाँ से है, ठीक है। तो ये देखिए ध्यान से, ये है तुर्क, है ना, टर्की जो है ये सबसे पश्चिम में है, ठीक।
पश्चिम।
सबसे पूरब में कौन सा हो जाएगा? अरे ये तो नीचे से कट गया है, नहीं यहाँ थोड़ा कट गया है, यहाँ इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया यहाँ पर है, ठीक। तो सबसे पूरब में इंडोनेशिया,
और दक्षिण में भी इंडोनेशिया।
हाँ इंडोनेशिया। और चूंकि ये नीचे की ओर है, ऑस्ट्रेलिया तक के आसपास आता है, तो सबसे नीचे भी यही रहेगा इंडोनेशिया। तो ये आसान हो गया, पूरब और दक्षिण में। ऊपर हमें पता ही है रसिया है, है ना, तो उत्तर में रसिया है। तो हमें बहुत ज़्यादा तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन ये नहीं पूछेगा, क्वेश्चन पूछेगा टर्की से कि सबसे पश्चिम में कौन है, सबसे पूरब में कौन है। गलती से आप
रूस में
हाँ जापान लगा सकते हैं या रसिया लगा सकते हैं, समझ रहे। इसके बाद यहीं से अमेरिका शुरू है। तो चूंकि हमें पता है कि उगते हुए सूरज का देश हम कहते हैं ना इसको, तो हम लोग कॉमन सेंस लगाएंगे कि अरे यार इसका मतलब सबसे पूरब वही है, गलत हो जाएगा, समझ रहे ना।
जापान। हाँ।
उगते हुए सूरज का देश कहते हैं वो अलग बात है, ठीक। सभी लोगों को हम लोग समझेंगे, सभी के पर्वत पहाड़ और बाकी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो इंडोनेशिया पूरब और दक्षिण का हो जाएगा, टर्की और रसिया, याद हो गया ना। तो बहुत ज़्यादा इसमें हमें दिमाग नहीं लगाना है। अब बात करते हैं हम लोग आगे, तो यूराल पर्वत जो बाउंड्री शेयर करते हैं, पहले बताया बताया था यूराल पर्वत रसिया को तोड़ेगा, है ना, यूराल नदी, फिर कैस्पियन सागर, फिर काला सागर, फिर भूमध्य सागर तथा काकेश, काकेकस पर्वत है छोटा सा, ठीक है, काकेकस पर्वत ये ध्यान रखेंगे, बाकी तो आपको दिख जाएगा मैप पे।
काके।
एशिया महाद्वीप को यूरोप से अलग करती है। इस चीज़ को फिर से मैप में बता दूं।
काला सागर।
अब देखिए जो जो हैं, ब्लैक सागर हो, भूमध्य सागर हो, सबको हम लोग देख लेंगे। तो फिर से एक बार देख लीजिए, बार बार मैप में इसलिए जा रहा हूँ कि चीज़ें आपको क्लियर हो जाए। फिर से समझिए, यहाँ से शुरू हो जाएगा आपका यूराल पर्वत, ठीक, यहीं से यूराल पर्वत है, यूराल नदी आएगी यहाँ तक, है ना, मोटा मोटी बना रहा हूँ, कजाकिस्तान में नहीं घुसना है हमें, ठीक। उसके बाद ये है कैस्पियन सागर, काला सागर, फिर भूमध्य सागर, समझ रहे हैं। और ये वाला हिस्सा भी लाल सागर का पड़ जाता है, स्वेज नहर है, ये भी एक बाउंड्री है, ठीक है, काकेकस पर्वत भी पड़ता है। तो इस तरीके से ये बाउंड्री लाइन शेयर करते हैं, मतलब अलग करते हैं, किससे, यूरोप से। पहले तो यूरेशिया कहते थे ना। तो देखिए किसी भी महाद्वीप को हम बांटते हैं तो कहीं ना कहीं प्राकृतिक रूप से बाउंड्रीज होती हैं, सीमाएं होती हैं, तभी हम बांटते हैं। लेकिन यूरोप और एशिया में ऐसी कोई बाउंड्री बढ़िया से नहीं थी, कहीं ना कहीं मिट्टी तो लगा हुआ था, लेकिन एक जो पर्वत पड़ गया यूराल वाला, जिसकी वजह से हम उसको बांट पाए हैं। समझ रहे हैं ना। जैसे कोई भी महाद्वीप आप देखोगे, पूरा मैप अगर आप देख पा रहे हो, लाओ अच्छा है, बार बार सर्च करें, मैप दे दो जरा, प्राकृतिक ही ज़्यादा ठीक रहेगा। देख रहा है इसमें। अब इस मैप को आप देखेंगे तो ध्यान से देखिए, जो भी महाद्वीप आप देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं प्राकृतिक रूप से बाउंड्री अलग हो रही है। जैसे ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, अभी जैसे हम लोग बात कर रहे थे इंडोनेशिया सबसे पूरब में है और सबसे दक्षिण में है, तो ध्यान से देखो, और ये वाला हिस्सा जो है इंडोनेशिया का है, समझ रहे हैं ना, इंडोनेशिया। हाँ, तो सबसे पूरब में ये पूरा द्वीप छोटे छोटे से पड़ते हैं तो ये पड़ जाएगा, और सबसे दक्षिण में भी है। अब जैसे मैं महाद्वीप की बात कर रहा था, देखिए ये एक पूरा अफ्रीका महाद्वीप हो गया। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं अलग हुआ है ना सागर से, महासागरों से। और ये है, ये एक द्वीप बन गया है जो दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है। ये अलग एक महाद्वीप है जिसे हम उत्तरी अमेरिका महाद्वीप कहते हैं। ये एक अलग महाद्वीप है जिसे हम दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप कहते हैं। और ये यूरोप जो बना उसके लिए देखो मैप में यूराल पर्वत लिखा है। यूराल पर्वत के बाद ये देखो यूराल नदी आ रही है, फिर यूराल नदी जो है कैस्पियन सागर में गिरती है, तो कैस्पियन सागर, उसके बाद ये काकेकस पर्वत है, वहाँ से फिर काकेकस काकेकस पर्वत के बाद फिर काला सागर, काले सागर के बाद ये है भूमध्य सागर, भूमध्य सागर के बाद लाल सागर, और ये अरब सागर। हालांकि लाल सागर तक ही बाउंड्री अलग हो जाती है, तो इसकी वजह से, नहीं तो पहले क्या होता था, इसे हम यूरेशिया कहते थे। मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो किसी भी महाद्वीप को जब हम बांटते हैं तो वो कहीं ना कहीं नेचुरली प्राकृतिक रूप से सीमाओं से कहीं ना कहीं आबद्ध रहता है। मेरी बात समझ पा रहे हैं ना? तो ये चीज़ अच्छा, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम लोग बता रहे थे कि सबसे ज़्यादा जो है दुनिया का सबसे लंबी बाउंड्री लाइन वाला देश जो है कनाडा है। देखिए उनचासवीं समांतर रेखा से इसको जो है ये इसको अमेरिका से अलग होता है। तो ये वाला हिस्सा पूरा क्या है, कनाडा का। देखिए कितना छिटपिट है। और ये पूरा रूस है, सबसे बड़ा है लेकिन सबसे कम बाउंड्री लाइन है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप अब तो जीलैंडिया का भी एक महाद्वीप है, और ये वाला अंटार्कटिका महाद्वीप है, पता है ना। तो इससे आप समझ पाए होंगे। अब इसको रख देते हैं साइड में। तो बाउंड्री लाइन से क्वेश्चन पूछता है कि कौन किसको अलग करता है, ठीक है। बहुत गड़बड़ है इसमें।
समझ गए हैं। फिर बड़े देशों में तो चाइना हम देख ही लिए हैं, और बड़े देशों में जैसे मंगोलिया भी लैंडलॉक कंट्री है, कई बार जो है लैंडलॉक कंट्री से भी क्वेश्चन आ जाता है। तो ये चीज़ें हैं। वो देश जो स्थलरुद्ध हों, समंदर से ना टकराते हों, ठीक ना। तो
पंद्रह मिनट तो हो गया होगा।
हैं?
पंद्रह पंद्रह मिनट तो हो गया।
बारह मिनट बाईस सेकंड।
हाँ, तो चलो अच्छा, इसमें बस इतना ही बात करते हैं, फिर आगे वीडियोस में बात करेंगे क्या है, है ना। अभी तो आज ये मान के चलिए इंट्रो टाइप का है कि एशिया क्या है, उसके बाद यहाँ से जो प्रश्न बन सकते हैं उन पे हम लोग चर्चा करेंगे आगे। तो अब फटाफट देख लेते हैं इसको। हाँ, लाल सागर और स्वेज सागर जो है एशिया महाद्वीप को अफ्रीका से अलग करती है, इतनी बात समझ में आ गई। यूरोप को अलग कौन कौन कर लेंगे? सबसे पहले यूराल पर्वत, मैप में बनाइए यूराल पर्वत, फिर यूराल नदी, फिर काला काला सागर, उसके बाद जो काकेशस पर्वत पड़ता है, उसके बाद कैस्पियन सागर, फिर भूमध्य सागर, ये अलग करेंगे। और बाद में लाल सागर है और जिसको स्वेज नहर जोड़ती है भूमध्य सागर से। ये क्वेश्चन पूछता है स्वेज नहर से बहुत बार कि भूमध्य सागर को लाल सागर से कौन जोड़ती है? स्वेज नहर, है ना। तो अफ्रीका महाद्वीप से अलग हमें यानी एशिया को करती है कौन? लाल सागर और स्वेज नहर, ठीक है। बेरिंग जल संधि जो है एशिया महाद्वीप को उत्तरी अमेरिका से अलग करती है। बेरिंग जल संधि कहाँ है? रूस और उत्तरी अमेरिका के पास में, ठीक है। अभी चलिए ये ला, लास्ट वाली लाइन पढ़ के एक बार और मैप में दिखा के इसको यहीं होल्ड कर देंगे। बेरिंग जल संधि मैं आपको दिखा दूंगा, या चलो इसे दिखा दूं, इसमें शायद दिख पा रहा होगा, देखो बहुत गड़बड़ा रहा है। यह है बेरिंग जल संधि, ध्यान से देखिए आप। अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा ये टेढ़ा मेढ़ा सा गुजर रहा है यहाँ पे, यह है बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि ये जो इतना कटा हुआ भाग है ये इसका हिस्सा है, देखिए यहाँ, यहाँ भी बेरिंग जल संधि दिख रहा है और वहां पर भी बेरिंग जल संधि दिख रहा है, ठीक है ना। आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, बस समझ लो, मैं बता तो रहा हूँ ना कम से कम, है कि नहीं। तो यहाँ बेरिंग जल संधि है, मतलब ये अमेरिका वाला हिस्सा, अलास्का का जो हिस्सा है वहाँ दिखा रहा है, तो क्योंकि फिर मैप गोल होगा ना, तो बेरिंग जल संधि क्या करता है, एशिया को उत्तरी अमेरिका महाद्वीप से अलग करता है। यहाँ से क्वेश्चन खूब पूछता है। उसके बाद एशिया महाद्वीप के सबसे दक्षिणी देश, हमें पता है सबसे दक्षिणी और पूर्वी देश कौन सा है? इंडोनेशिया। सबसे ज़्यादा दुनिया में सबसे ज़्यादा द्वीपीय देश, द्वीपीय देश है, जिसमें तेरह हजार से अधिक द्वीप है, है ना। तो जिनमें सबसे बड़ा द्वीप जो है बोर्नियो द्वीप हो जाएगा, ठीक ना, इंडोनेशिया में। तो अब बाकी जो क्वेश्चन है आगे हम लोग वीडियोस में कवर करेंगे, बस यहाँ इंट्रो तक था। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए पहली बार अगर आप आए हैं तो। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।